आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे इन्वेस्टमेंट ऑप्शन के बारे में बताने वाला हूं जहां पर आपको टेन थाउजेंड पर मंथ से इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करनी है और जैसे ही आपके इन्वेस्टमेंट का टेन्योर खत्म होता है वैसे ही आपको थर्टी थाउजेंड पर मंथ के हिसाब से आपको रिटर्न्स मिलेंगे। अगर आप फाइनेंशियली फ्री होना चाहते हैं या अपने वेल्थ को इंक्रीज करना चाहते हैं तब यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करना आपके लिए एक वर्थ ऑप्शन होने वाला है। इस इन्वेस्टमेंट ऑप्शन की बात कर रहा हूँ, इस इन्वेस्टमेंट ऑप्शन का नाम है H D F C dream S I P. जैसे कि आपको नाम से पता चल रहा है एस I P है तो यहाँ पर अलग अलग mutual funds में इन्वेस्टमेंट किया जाएगा और अगर आप लोग यहाँ पर इस इन्वेस्टमेंट ऑप्शन में ten thousand rupees per month के हिसाब से इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपको आगे आने वाले टाइम पीरियड में बहुत ही अच्छे रिटर्न्स मिलेंगे। So hello guys, welcome back, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। और आज के इस वीडियो में मैं इसी चीज के बारे में डिटेल में बताने वाला हूं कि एच डी एफ सी की ड्रीम एस I P क्या है, यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कैसे करते हैं, आपको कितने रिटर्न्स कमाने को मिलते हैं और स्कीम के अंडर आपको इन्वेस्टमेंट करना है तो इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, हर एक चीज के बारे में डिटेल में कवर करने वाले हैं। तो हमेशा की तरह आज का वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो आज की वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखना। मार्केट में H D F C dream S I P की तरह दो एस I Ps available हैं जहां पर आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। सबसे पहली है icici freedom S I P और सेकंड है S B I Mitra S I P. अगर आप इन दोनों ऑप्शन में इन्वेस्टमेंट करते हैं तब आपको फीचर यहाँ पर सेम मिलते हैं, लेकिन एच डी एफ सी की ड्रीम एस I P में आपको थोड़े से रिटर्न ज्यादा मिलते हैं। तो चलिए जानते हैं कि आखिर ये काम कैसे करती है। H D F C dream S I P में आपको इनिशियली इन्वेस्टमेंट करना स्टार्ट करना पड़ेगा एज एन एस I P, मतलब हर महीने आपको एक स्पेसिफिक अमाउंट का इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा और यहाँ पर इन्वेस्टमेंट जो करेंगे वो अलग-अलग mutual funds में इन्वेस्टमेंट की जाएगी और आपको क्यूमुलेटिव रिटर्न लास्ट में मिलेंगे। जैसे कि हम लोग म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करते हैं उसी तरीके से हम लोग इस एस I P में भी इन्वेस्टमेंट करेंगे और यहाँ पर भी आपको mutual fund investments की तरह यूनिट ग्रांट किए जाएंगे। तो जैसे कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताया है कि इनिशियली आपको इन्वेस्टमेंट करना है और जैसे ही इन्वेस्टमेंट का टाइम पीरियड खत्म होता है इसके बाद से यहाँ पर स्वैप की फैसिलिटी ऑन होती है और आपके अकाउंट में पैसे आते जाते हैं। अगर आपने टेन थाउजेंड रुपीज तक का इन्वेस्टमेंट किया है हर महीने का टेन ईयर्स तक का, तब यहाँ पर हर महीने आपको बारह हजार रुपए के रिटर्न मिलेंगे। और एच डी एफ सी की ड्रीम एस I P में इन्वेस्टमेंट करने के आपके दो गोल होने चाहिए। सबसे पहला गोल आपका हो सकता है वेल्थ मैक्सिमाइजेशन का, मतलब अगर यहाँ पर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपकी वेल्थ इंक्रीज होती है। जब तक आपके एस I P की इन्वेस्टमेंट चलती रहती है तब तक आपकी वेल्थ इंक्रीज होती है और जैसे ही आपके एस I P का टेन्योर खत्म होता है वैसे ही आपको मंथली इनकम मिलनी चालू हो जाती है। और आपको हर महीने कितने अमाउंट का रिटर्न मिलेगा ये डिपेंड करता है कि आपने कितने अमाउंट का इन्वेस्टमेंट किया है और कितने टाइम पीरियड के लिए इन्वेस्टमेंट किया है। इस चीज के बारे में भी मैं आपको डिटेल में बताऊंगा वीडियो के आगे, लेकिन इससे पहले जान लेते हैं कि आखिर आपको एच डी एफ सी की ड्रीम एस I P के लिए इन्वेस्टमेंट करना कैसे स्टार्ट करना है। सबसे पहले आपको H D F C mutual fund की वेबसाइट पर जाना है, यहाँ पर आपको खुद को रजिस्टर करना है और जैसे आप यहाँ पर रजिस्टर करते हैं और के वाई सी करते हैं तो आपका एक पोर्टफोलियो बन जाता है। यहाँ पर आपको ड्रीम एस I P के प्लान को चूज करना है और जब आप ड्रीम एस I P के प्लान को चूज करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे। सबसे पहले ऑप्शन में आप जिन जिन इन्वेस्टमेंट ऑप्शन में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं एस I P के थ्रू, वहीं से आपके स्वैप की फैसिलिटी भी चालू होगी, मतलब जहां से आपने इन्वेस्टमेंट किया है वही फंड से आपको रिटर्न मिलेगा। लेकिन सेकंड ऑप्शन यहाँ पर यह है कि आप एस I P के तौर पर इन्वेस्टमेंट किसी और फंड्स में करते हैं, जब आपको स्वैप की फैसिलिटी से आपको रिटर्न्स मिलेंगे तब वो फंड जो होते हैं वो चेंज हो जाएंगे। अब ऑप्शन वन में आपको ये सारे इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस मिलते हैं और जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं ये ऑप्शन बी में आपको इतने सारे ऑप्शंस मिलते हैं। और जैसे कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताया है कि यहाँ पर आपका टेनर अलग-अलग हो सकता है, तो आखिर कितने साल के इन्वेस्टमेंट पर कितने रिटर्न्स मिलेंगे हम लोग को ये भी जानना बहुत जरूरी होता है। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि यहाँ पर आपके सामने बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल होते हैं।
आप सेवन ईयर्स के लिए इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, आप टेन ईयर्स के लिए कर सकते हैं, आप पंद्रह साल के लिए कर सकते हैं, आप पच्चीस साल के लिए कर सकते हैं और मैक्स टू मैक्स आप तीस साल तक इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं इस प्लान में। और जैसे कि आप यहाँ पर इंडेक्स में देख सकते हैं कि जितने ज्यादा टाइम पीरियड के लिए आप इन्वेस्टमेंट करते हैं उतने ज्यादा रिटर्न्स आपको कमाने को मिलते हैं। अगर आप इस इन्वेस्टमेंट ऑप्शन के थ्रू सेवन ईयर्स के लिए इन्वेस्टमेंट करते हैं तो यहाँ पर आपके इन्वेस्टेड अमाउंट के जितना ही आपको हर साल रिटर्न मिलेगा। लेकिन वहीं पर अगर आप लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम के लिए इन्वेस्टमेंट करते हैं, दस साल के लिए, बारह साल के लिए, पंद्रह साल के लिए, तब यहाँ पर जो पर मंथ का अमाउंट है वो आपका ग्रो करता है और आपको बहुत ही अच्छे रिटर्न्स कमाने को मिलते हैं। तो डेफिनेटली आपको स्कीम में लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करने की ट्राई करनी चाहिए। लेकिन अगर आप लोग यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपको सर्टेन पॉइंट्स का ध्यान रखना है। जैसे कि अगर आप इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर देते हैं तो यहाँ पर आपको सेवन ईयर्स तक कंटिन्यू करना पड़ेगा और अगर आप अपने इन्वेस्टमेंट्स को कंटिन्यू नहीं करते हैं तो यहाँ पर प्रॉब्लम्स आपको फेस करनी पड़ सकती हैं। जैसे कि म्यूचुअल फंड के एसआईपीज में चार्जेस लगते हैं, वैसे यहाँ पर भी चार्जेस लग सकते हैं। तो क्या लगता है यहाँ पर आपको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए? डेफिनेटली यहाँ पर आपको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए अगर आप लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम के लिए इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं या अगर आप फाइनेंशियली फ्री होना चाहते हैं, आप कैसे इन्वेस्टमेंट ऑप्शन में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं जहां पर आपको फ्यूचर में फिक्स अमाउंट ऑफ रिटर्न मिले, तो ये इन्वेस्टमेंट ऑप्शन भी इन्वेस्टमेंट करने के लिए बहुत सही है, क्योंकि यहाँ पर एक साथ बहुत सारे मल्टीपल mutual funds में इन्वेस्टमेंट किया जाता है। तो डेफिनेटली मल्टीपल mutual funds में इन्वेस्टमेंट करने की वजह से यहाँ पर आपके इन्वेस्टमेंट पर रिटर्न्स भी अच्छे मिलेंगे। लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल तो ये है कि आपको जो रिटर्न्स मिलेंगे वो कितने टाइम पीरियड तक मिलेंगे। अगर मैं स्कीम के डॉक्यूमेंट्स की बात करूँ तो स्कीम के डॉक्यूमेंट्स में तो क्लियरली लिखा है कि आपको 2099 तक रिटर्न्स मिलेंगे और सेकंड इंपॉर्टेंट चीज ये है कि आपको तब तक रिटर्न मिलेंगे जब तक आपके यूनिट्स खत्म नहीं होते। मतलब आप एचडीएफसी की ड्रीम एसआईपी में जो इन्वेस्टमेंट करेंगे एसआईपी के अमाउंट में, और जब तक आपके यूनिट खत्म नहीं होंगे तब तक आपको स्वैप फैसिलिटी के तहत हर महीने एक फिक्स अमाउंट ऑफ इनकम मिलते रहेगा। डेफिनेटली अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो ये इन्वेस्टमेंट करने के लिए एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। तो डेफिनेटली आपको इस इन्वेस्टमेंट ऑप्शन के बारे में सोचना चाहिए। और आज की इस वीडियो को यहीं पर खत्म करते हैं। होप करता हूं कि आज की वीडियो का कंटेंट आपको वैल्यूएबल लगा होगा। अगर आप लोग स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो बहुत सारे इन्वेस्टमेंट करने का ऑप्शन है। आपके पास इन्वेस्टमेंट करने के लिए डीमैट अकाउंट का होना बहुत जरूरी है। लेकिन अगर आपके पास एक डीमैट अकाउंट नहीं है तो टॉप थ्री ब्रोकर्स का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां पर जाकर आप डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं और स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट करना स्टार्ट कर सकते हैं। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ, एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए signing off, happy investing and good bye.